हेलो स्टूडेंट्स, मैं सत्यप्रकाश शुक्ला EDUCATION HIGHWAY पे आप सभी का स्वागत करता हूँ। हम लोग एक ग्रामर की दूसरी क्लास में बैठे हैं। आज हम लोग Is, Am, Are, Was, Were का प्रयोग सीखने जा रहे हैं। ग्रामर की फर्स्ट क्लास में हम लोगों ने kind of sentence, kind of part of sentence, ये सारी चीज़ें हमने सीखी। इसमें भी हम अफर्मेटिव, नेगेटिव और इंट्रोगेटिव में इन सहायक क्रियाओं का, हेल्पिंग वर्ब्स का यूज सीखेंगे। अगर आपका सेंटेंस अफर्मेटिव है तो उसके लिए रूल्स है कि ही, सी, इट तथा एक वचनकर्ता के साथ प्रेजेंट टेंस में इज लिखते हैं तथा पास्ट टेंस में वाज लिखते हैं। अब आप समझने की कोशिश करें, यदि आपका सब्जेक्ट, सेंटेंस का सब्जेक्ट ही है, सी है, इट है या कोई भी सिंगुलर सब्जेक्ट है जिसको हिंदी में एक वचनकर्ता कहते हैं, और टेंस आपका प्रेजेंट है तो सहायक क्रिया यानी कि हेल्पिंग वर्ब क्या होगी, इज होगी, और पास्ट टेंस है तो सहायक क्रिया क्या होगी, वाज होगी। दूसरा रूल आता है आई के साथ प्रेजेंट टेंस में सहायक क्रिया एम और पास्ट टेंस में वाज लिखा जाता है। तीसरा रूल जो है आपका वी, यू, दे तथा वह वचनकर्ता के साथ प्रेजेंट टेंस में आर और पास्ट टेंस में वर लिखते हैं। मीन्स यदि आपका सब्जेक्ट, आपके आपके सेंटेंस का सब्जेक्ट वी है या यू है या दे है या कोई भी सिंगुलर के बजाय प्लूरल सब्जेक्ट है, जब प्लूरल सब्जेक्ट होगा तभी हम प्रेजेंट टेंस में सहायक क्रिया आर लिखेंगे और पास्ट टेंस में वर लिखेंगे। ये चीज़ ध्यान में रखते हुए हम लोग एक्सरसाइज करते हैं। जैसे कि एक्सरसाइज में फर्स्ट सेंटेंस है आपका, तुम बुद्धिमान हो। इस सेंटेंस का सब्जेक्ट क्या है, तुम। अब तुमको इंग्लिश में क्या कहते हैं, यू। यू के साथ नियम है हमारा कि हम आर लिखते हैं, ठीक है। यू को प्लूरल माना जाता है। यू आर वाइज, तुम बुद्धिमान हो। अनुवाद करते समय सबसे पहले सब्जेक्ट लिखा जाएगा सेंटेंस का, फिर वर्ब लिखा जाएगा, फिर ऑब्जेक्ट लिखा जाएगा। इंग्लिश में ट्रांसलेशन करते समय ये रूल्स हमेशा फॉलो होता है, subject verb object, subject verb object. अब वर्ब में अगर कोई हेल्पिंग वर्ब है तो उसको पहले लिखेंगे, फिर मेन वर्ब लिखेंगे। दूसरा सेंटेंस, मैं विद्यार्थी हूँ, I am a student, मैं विद्यार्थी हूँ। आई आपका सब्जेक्ट हुआ, हेल्पिंग वर्ब के साथ एम आ गया। तीसरा सेंटेंस है, वह बहुत मोटे हैं। सब्जेक्ट क्या है, वह, ही, और ही के साथ helping verb is, very fat.
हरि अमीर है, Hari is rich, Hari subject हो गया, हेल्पिंग वर्ब इज हो गया। शीला निर्धन है, शीला इज पुअर, शीला निर्धन है हो गया। शीला क्या है? सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ प्रेजेंट टेंस में इज और पास्ट टेंस में वाज लिखेंगे। ठीक है। पिताजी साहसी हैं, the father is courageous, पिताजी साहसी हैं, the father is courageous. हम मीटिंग में थे, अब यहाँ पर टेंस बदल गया, अभी तक हैं आया था, अब थे आया, थे आया तो पास्ट टेंस हो गया। हम की इंग्लिश हम जानते हैं क्या होती है, बी, और बी के साथ नियम कहता है हमारा कि वर लिखते हैं helping verb, we were in the meeting हो गया अनुवाद, हम मीटिंग में थे। यही सेंटेंस अगर होता हम मीटिंग में हैं तो we are in the meeting हम लिखते। ठीक है। अकबर अच्छा राजा था, Akbar was a good king, Akbar अच्छा राजा था। पंडित नेहरू महान देशभक्त थे, Pandit Nehru was great patriot. Sentence का सब्जेक्ट क्या है? पंडित नेहरू, और सहायक क्रिया क्या है? वाज। वाज क्यों लिखा गया? क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ पास्ट में वाज लिखा जाता है। राम के भाई क्रोधित थे, रामाज ब्रदर वाज एंग्री। यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है? राम नहीं है, राम के भाई है, तो भाई प्लूरल में जा रहा है और या सिंगुलर भी हो सकता है। राम के कई भाई अगर क्रोधित थे होता तो ब्रदर्स लिखते, यहाँ पे राम के भाई क्रोधित थे, क्रोधित था होना चाहिए, गलत टाइप है। रामाज ब्रदर वाज एंग्री हो जाएगा। पिताजी कल नाराज थे, the father was angry, और कल की इंग्लिश अगर लिखी जाए तो यस्टरडे होती है, जो यहाँ पे नहीं लिखा है, लिख सकते हैं पिताजी कल नाराज थे। मैं प्रसन्न था, मैं प्रसन्न था, मैं की इंग्लिश आई, और आई के साथ सहायक क्रिया वाज, और वाज के बाद फिर हैप्पी, I was happy. तुम दुखी थे, you were sad, you के साथ वर लिखा जाता है क्योंकि you plural होता है। राकेश का भाई चतुर है, राकेश ब्रदर इज वाइज। जब कहीं पर जैसे लिखा है राकेश का भाई या हमारा स्कूल या आपकी पेन, तो जो का की इंग्लिश होती है सजीव के साथ एपोस्ट्रॉफी एस लगाते हैं। जैसे देखो राकेश के बाद एक ऊपर कामा, फिर यस, फिर आगे ब्रदर लिखा गया है, तो ये का की इंग्लिश हो जाती है। वही संबंध अगर रिलेशन अगर किसी निर्जीव के साथ होता है, लाइफलेस थिंग के साथ होता है, तो ऑफ से प्रकट करते हैं। ब्रदर आप राकेश भी लिख सकते थे, लेकिन यहाँ पर राकेश ब्रदर लिखा गया। और इज वाइज, मैं एक अवकाश प्राप्त अध्यापक हूँ, हूँ आपका प्रेजेंट है। I am retired teacher, मैं एक अवकाश प्राप्त अध्यापक हूँ।
सेठ बिरला बहुत ही धनी हैं। Seth Birla is very rich, बहुत ही धनी हैं। वह गांव का किसान निर्धन होता है। गांव का किसान निर्धन होता है। विलेज फार्मर आर पुअर, गांव का किसान निर्धन होता है। मेरा सबसे पुराना मित्र राम है। My my the oldest friend is Ram, या राम इज भी लिख सकते हैं, दोनों तरीका सही होगा। इसमें सब्जेक्ट बड़ा है। मेरा सबसे पुराना मित्र राम है। My the oldest friend, oldest superlative degree है बच्चों, जिसके पहले द लिखा जाता है। द एक आर्टिकल है जो सुपरलेटिव डिग्री के पहले हमेशा लिखा जाता है। केशव शर्मा मेरा सबसे प्रिय मित्र था। Keshav Sharma was my the dearest friend, सबसे प्रिय मित्र था। सबसे प्रिय मित्र के लिए डियरेस्ट फ्रेंड लिखते हैं। केशव शर्मा सब्जेक्ट है। पृथ्वीराज चौहान कन्नौज के जयचंद्र के शत्रु थे। पृथ्वीराज चौहान सब्जेक्ट है, हेल्पिंग वर्ब Was आएगा क्योंकि थे है। एनिमी जयचंद्रा ऑफ कन्नौज, वो कन्नौज के राजा थे। नेताजी सुभाष चंद्र बोस महान देशभक्त थे। सब्जेक्ट क्या है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस। तो सब्जेक्ट पहले लिख लिया गया, फिर उसके सिंगुलर या प्लूरल के अकॉर्डिंग वाज या वर लिखा जाता है, तो वाज लिखा जाएगा। Was great patriot. He she, अब आ गया निगेटिव सेंटेंस। इसी सहायक क्रियाओं का जितने आपने अभी पढ़ा, इनका नेगेटिव यूज हम सीखेंगे। तो अगर नेगेटिव यूज में रूल नंबर फर्स्ट की बात की जाए तो ही सी इट तथा सिंगुलर सब्जेक्ट यानी कि एक वचनकर्ता के साथ प्रेजेंट टेंस में इज नॉट और पास्ट टेंस में वाज नॉट हो जाएगा। अभी तक केवल आप क्या लिख रहे थे, इज या वाज, अब नॉट बढ़ जाएगा। और रूल नंबर टू है आई के साथ प्रेजेंट टेंस में I am not और पास्ट टेंस में वाज नॉट लिखते हैं, Were नॉट नहीं होगा, एक गलत टाइप है। इसके बाद रूल नंबर थ्री है बी यू दे या कोई प्लूरल सब्जेक्ट है तो प्रेजेंट टेंस में आर नॉट और पास्ट टेंस में Were नॉट लिखते हैं। सेंटेंस नंबर फर्स्ट निगेटिव का, वह धनी नहीं है, he is not rich. Subject पहले लिखा जाएगा, फिर सहायक क्रिया इज आ गई, नॉट रिच. मैं आलसी नहीं हूँ, I am not lazy, मैं आलसी नहीं हूँ। तुम मेरे मित्र नहीं हो, you are not my friend, तुम मेरे मित्र नहीं हो। कुछ विद्यार्थी कक्षा में नहीं हैं, सम स्टूडेंट्स, कुछ विद्यार्थी, ये हो गया subject, are not in the class, वाक्य बन गया। वह अमीर नहीं है, He is not rich. Ram शहर में नहीं था, Ram was not in the city, Ram शहर में नहीं था। तुम्हारे भाई अयोध्या में नहीं थे, सब्जेक्ट क्या है, भाई है, तुम नहीं, तो योर ब्रदर्स, तुम्हारे भाई, और ब्रदर्स प्लूरल है इसलिए क्या लिखेंगे, Were not in Ayodhya. Gautam Buddha अच्छे राजा थे, Gautam Buddha was very good king, अच्छे राजा थे। वह क्रोधित नहीं थे, He was not angry. वह की English he was helping verb, not angry. आम खट्टा नहीं था, द मैंगो या मैंगो वाज not सोर, आम खट्टा नहीं था। मेरा भाई इस समय कॉलेज का विद्यार्थी नहीं है। माई ब्रदर, मेरा भाई सब्जेक्ट है, हेल्पिंग वर्ब आ गया इज, क्योंकि ब्रदर सिंगुलर होता है, ठीक है। Is not student of the college at this time, it नहीं होगा यहाँ पे, of the college at this time. तुम्हारा भाई आलसी और मक्कार नहीं है, सब्जेक्ट यहाँ पे भाई है, Your brother is not lazy and rascal. वह गरीब भिखारी कल भूखा नहीं था। सब्जेक्ट पता करना है सबसे पहले। सब्जेक्ट पता करने का एक आसान तरीका है, बताएँ कौन भूखा नहीं था, जिसे प्रश्न करें। सेंटेंस आया वह गरीब भिखारी कल भूखा नहीं था, तो कौन कल भूखा नहीं था, उत्तर क्या मिलेगा, गरीब भिखारी। तो गरीब भिखारी हो गया आपका सब्जेक्ट। अब यहाँ पे वह की इंग्लिश ही नहीं लिखी गई है, दैट लिखी गई है, क्योंकि ही की ही अगर लिखते हैं तो ही मीन्स व्यक्ति होता है, दैट मीन्स संकेत होता है, दिस मीन्स यहाँ, यह, तो दैट मीन्स वह, ठीक है। That poor beggar was not hungry, और कल की इंग्लिश होती है यस्टरडे। कुछ अध्यापक अब मीटिंग में नहीं हैं, Some teachers are not in the meeting now. हैं अगर आएगा तो इज या आर या एम लिखेंगे, था थी थे आएगा तो वाज या वर लिखेंगे। वह गेट कीपर साहसी नहीं था, That gate keeper was not courageous, courageous means साहसी। वह लड़का कंजूस नहीं है, That boy is not miser, that boy subject है और इज नॉट माइजर कंजूस नहीं है। वह की इंग्लिश ही होती है पर वो व्यक्ति के लिए होती है। यहाँ पे जो वह शब्द आया है वो संकेत कर रहा है, दूरी बता रहा है, इसलिए दैट लिखा गया है। मुगल सम्राट जहांगीर अभागे नहीं थे, Mughal emperor Jahangir was not unlucky, वो अभागे नहीं थे।
माताजी इस समय अस्पताल में नहीं हैं। The mother is not in the hospital at this time. माताजी इस समय अस्पताल में नहीं हैं। हमारे प्रधानमंत्री डरपोक नहीं हैं। Our prime minister is not timid. हमारे प्रधानमंत्री डरपोक नहीं है। टिमिड मीन्स डरपोक होता है। आवर प्राइम मिनिस्टर सब्जेक्ट है, इज़ यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है। महेंद्र इस समय दुकान पर नहीं था। कौन सब्जेक्ट है? महेंद्र। कौन दुकान पे नहीं था? Mahendra. Was not at the shop at this time. तुम्हारा पुत्र इस समय अपने ऑफिस में नहीं था। Your son, subject क्या है? पुत्र है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे सन, और किसका son? Your son was not in the office at this time. अब आता है interrogative sentence. Is am are was were का इंट्रोगेटिव यूज सीखते हैं। इंट्रोगेटिव यूज में रूल नंबर फर्स्ट पे आता है, जैसे वाक्य शुरू होगा क्या शब्द से शुरू होगा। तो जब हम किसी भी टेंस का, किसी भी सेंटेंस का क्या शब्द का अनुवाद करते हैं तो उस टेंस की सहायक क्रिया से करते हैं, हेल्पिंग वर्ब से करते हैं। अगर क्या शब्द वाक्य के आरंभ में आया है तो हमेशा हेल्पिंग वर्ब से ही उसका ट्रांसलेशन होगा और वो क्या का अनुवाद हो जाएगा। क्या का अनुवाद यहाँ पर हम is am are was were से करेंगे, क्योंकि is am are was were का ही यूज हम सीख रहे हैं। और रूल नंबर टू की अगर बात करें तो क्वेश्चन मार्क हम ज़रूर लगाते हैं, नहीं तो ग्रामेटिकल मिस्टेक मानी जाती है। पहला सेंटेंस, क्या तुम्हारा कारखाना बड़ा है? अब सब्जेक्ट क्या है? कारखाना। कारखाना के लिए क्या लिखेंगे हम? इज. तो सबसे पहले अब हमें इज लिखना पड़ेगा। अभी तक हम सब्जेक्ट के बाद में इज लिखते थे, लेकिन अब हम पहले इज लिखेंगे क्योंकि हमें क्या का अनुवाद इज से ही करना है। Is your factory big. दूसरा सेंटेंस, क्या तुम्हारा भाई लालची है? सब्जेक्ट क्या है यहाँ पर? भाई। तो भाई के लिए क्या हेल्पिंग वर्ब आएगी? इज. क्यों इज आएगी? क्योंकि भाई सिंगुलर है। और आएगी कहाँ? सबसे पहले। Is your brother greedy. क्या वह सैनिक कायर है? यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है? सैनिक। सैनिक के लिए हम क्या लिखेंगे? इज लिखेंगे, शुरुआत में, बाद में नहीं। Is this soldier impious. Impious means होता है कायर। क्या मोदी जी देशभक्त हैं? Is Modi ji patriot. Is Modi ji patriot. Is पहले लिखा जाएगा। इंट्रोगेटिव में हमेशा हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाती है सब्जेक्ट के। क्या यह चीता अंधा है?
Is this lion is blind? क्या यह चीता अंधा है? क्या नेताजी मालदार हैं? Is the leader wealthy? Wealthy या रिच भी लिख सकते हैं, हो गया। क्या हिमानी शैतान है? Is Himani mischievous? Mischievous means शैतान होता है। क्या अंशु वातूनी है? अंशु क्या है? सब्जेक्ट है, तो अंशु के लिए इज लिखेंगे। Is Anshu talkative होना चाहिए। Is Anshu, is Anshu talkative, talkative means होता है बातूनी। क्या यह सिक्का खोटा है? मतलब चलन में नहीं है, कह सकते हैं। Is this coin not useful? चलन में नहीं है। क्या शेर शक्ति का भूखा है? Is lion hungry for strength? क्या लायन शक्ति का भूखा है? क्या यह फैक्ट्री तुम्हारी थी? थी आ गया है तो वाज हो जाएगा। Was this factory your? क्या यह फैक्ट्री तुम्हारी थी? क्या यह स्कूटर तुम्हारे भाई का था? Was this scooter your brother? ठीक है। क्या सरिता की बुआ खुश थी? Was Sarita's बुआ हैप्पी? हैप्पी मीन्स क्या होता है? खुश। क्या वह हाथी बहुत अधिक विशाल था? था आया है तो हम वाज लिखेंगे। Was that elephant very big? क्या कुछ महिलाएं चिड़ियाघर में थीं? Were some women in the zoo? क्या कुछ महिलाएं चिड़ियाघर में थीं? क्या तुम्हारी माताजी अपाहिज थीं? Was your mother handicap होता है, हैंडीकैप होता है। Was your mother handicap? क्या मुगल सम्राट शाहजहां अभागे थे? Was Mughal emperor Shahjahan, Mughal emperor Shahjahan ये सब्जेक्ट है। अनलकी अभागे थे। क्या मोहन का भाई दुखी था? Was Mohan's brother sad? Next है, क्या वह आज अनुपस्थित थे? Was he absent today? क्या वह लड़का निर्धन था? Was that boy poor? क्या वह लड़का निर्धन था? ये आपकी ग्रामर की क्लास है, सेकंड क्लास है कह सकते हैं। अगले क्लास में आपको मैं हैज़, have, had का यूज सिखाऊंगा, जिसका अफर्मेटिव यूज, नेगेटिव और इंट्रोगेटिव यूज उस क्लास में आप सीखेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, क्लास अच्छी लगती है तो लाइक करें और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी करें। Thank you.